हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 मिनट्स Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में एक प्रश्न का उत्तर आपके सामने मैं प्रस्तुत करने वाला हूं। एक ऐसा प्रश्न जो कि हर एक स्टूडेंट की लाइफ में कभी ना कभी भैया आता ही आता है, मेरी भी लाइफ में आया था, वो भी एक्सपीरियंस मैं शेयर करने वाला हूं, don't worry. तो वो प्रश्न ऐसा कि बताइए गुरुजी सर जी क्या करें, क्या करें बताइए। हमारे जो माताश्री पिताश्री हैं वो चाहते कि तू एक्स काम कर ले, और मैं, मेरा दिल, मेरा दिमाग, मेरा मस्तिष्क के चाहता है कि भैया मैं वाई काम करूं। अब ये एक्स वाई के चक्कर में मेरे जिंदगी का एक्स वाई जेड हो रखा है। घर में रोज कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, घर में रोज कलेश होते हैं, मेरी नहीं बन पा रही मेरे माँ बाप के साथ, मैं करूं क्या? क्या आंख बंद करके उनके सुन लूं और जिंदगी भर अनहैप्पी रहूं और मैं अपने माँ बाप को कोसता रहूं? करूं क्या बताओ? या उनके अगेंस्ट जाके भैया मैं खुद का ही पैशन फॉलो करूं, उनको भूल जाऊं, जो मेरे जन्म देते माता पिता है मैं उनको भूल जाऊं और मैं अपने ही भैया डायरेक्शन में लग जाऊं, करूं क्या मैं? बीच का रास्ता निकालो। कोई भी अपने को एक्सट्रीम केस लेने की जरूरत ही नहीं है, बीच का रास्ता निकालो। ये बीच का रास्ता तब आप निकालोगे, जो कि मैंने भी निकाला था, जब आप एक्चुअल में उस सिचुएशन को, उस कॉन्फ्लिक्ट को हर एक पर्सपेक्टिव से समझोगे। सबसे पहले तो भैया हम माँ बाप का पर्सपेक्टिव समझते हैं। माँ बाप क्या चाहते हैं जी? अब वो यही चाहते हैं, देखो जी अगर उनका कोई बिजनेस है तो वो अपने बच्चे से क्या चाहेंगे कि यार वो मेरे बिजनेस को आगे बढ़ाए, let's say, है ना, that way. लेकिन बच्चा कुछ और चाहता है, वो कुछ और करना चाहता है, वो स्पोर्ट्स में जाना चाहता है, कल्चर, कल्चरल एक्टिविटीज में, आर्ट में जाना चाहता है, कुछ भी करना चाहता है, कुछ डिफरेंट करना चाहता है। सही बात है कि नहीं? शायद वो जॉब करना चाहता है, कुछ डिफरेंट। कुछ माँ बाप ये चाहते हैं कि भैया उनका बच्चा जॉब करके सेटल हो जाए। क्या आप अपने माताश्री पिताश्री के पर्सपेक्टिव को समझ पा रहे हो? क्या चाहते हैं वो? उनका जो ऑप्शन रहता है, जो एक्स ऑप्शन वो आपके सामने रखते हैं, उसके पीछे का इन, उनका जो इंटेंशन है वो यही रहता है कि जो सोसाइटी ने उनको दिखाया है, जो उनके एक्सपीरियंस के थ्रू उन्होंने देखा है, तो उसके बेसिस पे वो एक्स ऑप्शन आपके सामने रख रहे हैं। इसका मतलब वो चाहते हैं कि भैया अगर तुम ये एक्स ऑप्शन को अडॉप्ट करोगे तो तुमको भैया जिंदगी में सेफ्टी ज्यादा मिलेगी, सेफ्टी सिक्योर ज्यादा रहोगे, रिस्क कम से कम रहेगा लाइफ में, पेन कम गेन ज्यादा रहेगा। ऐसा उनका मानना आपके प्रति रहता है। क्योंकि मेरा ये मानना है कि देखो जी, इस पूरे पृथ्वी तल पे दो ही ऐसे जीव मात्र रहते हैं आपके लाइफ में जो कि आपके बारे में ना जागते हुए ना सोते हुए कभी भी भैया बुरा नहीं सोचेंगे, वो है आपके माता पिता। तो भैया वो आपके अच्छे के बारे में ही सोच रहे हैं, बट उनका पर्सपेक्टिव ऐसा है कि ये अगर काम करोगे तो आपको सेटल बहुत जल्दी हो जाओगे, बढ़िया हो जाओगे, सिक्योरिटी, सेफ्टी, रिस्क कम रहेगा, सेफ्टी ज्यादा रहेगी आपके लाइफ में, है ना, श्योरिटी बढ़िया रहेगी। ये उनका पर्सपेक्टिव है। लेकिन इसका मतलब क्या ये है कि आप आंख बंद करके वो जो कहेंगे भैया वही करते रहो? मैं ये भी नहीं कह रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि आपका जो पैशन है, आपका जो वाई डायरेक्शन है, आपका जो वाई करियर का ऑप्शन है, वो उनके सामने छोटे से छोटे लेवल पे प्रूफ करके दिखाओ। उन्हें ये बताओ कि जो काम मैं चुन रहा हूं अपने लिए फ्यूचर में, वो मुझे खुशी भी देगा, पैसा भी देगा, शांति भी देगा, सब कुछ देगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, मैं उस काम को लाइफ टाइम करते करते थकूंगा नहीं।
बिल्कुल भी नहीं। ये चीज आपको भैया उन्हें बतानी है, उन्हें समझानी। कैसे बताओगे? प्रूफ करके दिखाओ जी अपने आप को, छोटे से छोटे लेवल पे प्रूफ करके दिखाओ, क्योंकि एक बार अगर आप उनको प्रूफ करके दिखा दोगे तो उनके भी दिमाग में भैया आपका पर्सपेक्टिव कैच होगा। वो ये समझ पाएंगे कि हाँ यार अपना जो बेटा है, अपनी जो बेटी है, वो बेसिकली इस काम को कर पा रहा है, अच्छी तरीके से कर पा रहा है, और उसका उसको रिस्पॉन्स भी, रिजल्ट भी बहुत बढ़िया मिल रहा है। तो सही तो बात है यार, कर सकता है, अगर कर सकता है तो चलो प्रोत्साहित करते हैं। तो वो उल्टा जो आपको लग रहा था कि आपके अपोज में है, जिनको आप दुश्मन मान बैठे थे, एक्चुअल में वो आप ही की टीम में थे। वो तब आपको रियलाइज होगा जब आप उनको प्रूफ करके दिखाओगे अपना पर्सपेक्टिव। समझिए, ऐसे मैंने भी किया था। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर से शुरुआत करता हूँ भैया, मैं भी इंजीनियर में था, एक मिडिल क्लास फैमिली में था, पैसों की तंगी तो रहती थी ऑब्वियसली, जैसे आप जानते हैं। तो कैसे वैसे तो भैया Engineering अपन कर रहे थे, और माँ बाप का वही एक्सपेक्टेशन कि यार अपना लड़का जो है जॉब करेगा बढ़िया से, है कि नहीं, सेटल हो जाएगा सही, फिर शादी वादी करवा देंगे, फिर आगे की प्लानिंग तो भैया बहुत लंबी प्लानिंग चलती रहती है अपने माँ बाप की। चलो ठीक है, तो जॉब कर लेना, ठीक है, फोर्थ ईयर में प्लेसमेंट ले लेना, बढ़िया से भैया लाइफ सेटल हो जाएगी। अब मैं भी यही सोच रहा था जी, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में तो अपना स्कोर भी बहुत बढ़िया आ रहा था, सीजीपीए भी बहुत बढ़िया जनरेट कर रहा था, तो अपने दिमाग में भी यही था कि यार ज्यादा मुश्किल नहीं होगी अपने को किसी भी जॉब को क्रैक करने में, है कि नहीं। तो सेकेंड ईयर तक तो सिचुएशन बहुत बढ़िया चल रही थी, लेकिन फिर आया थर्ड ईयर, थर्ड ईयर आया और मेरे लाइफ में यूट्यूब का इंट्रोडक्शन हुआ। यूट्यूब मेरे लाइफ में आया। मेरे दोस्तों ने मुझे सजेस्ट किया कि यार तू इतना अच्छा पॉइंटर भी ला लेता है, तू रैंकर भी है, तू लोगों को बहुत अच्छी तरह समझा भी लेता है। एग्जाम जब होती थी भैया तो उसके जो पाँच दस मिनट पहले जो है मेरे डेस्क के इर्द गिर्द भीड़ लग जाती थी, भैया ये बता दे, ये शॉर्ट में बता दे, दो पॉइंटर बता दे, इसके बारे में मैं लिख दूंगा, और वो लिख देते थे, मार्क्स भी आ जाते थे। तो मेरे दोस्तों ने बोला यार ये क्या दस पंद्रह लोगों को तू यहाँ पे बता रहा है, काम कर, जो तुझे पता है ना उनको वीडियोस में रिकॉर्ड करके यूट्यूब में डाल दे। दस पंद्रह से भैया पता नहीं कब दस पंद्रह हजार तक तेरा जो रीच है, व्यूज है, वो पहुंच जाए, लोगों तक मदद पहुंच जाए। मैं बोला अबे यार ऐसा कभी होता है क्या, दस पंद्रह हजार तक कभी होगा क्या? पर पता नहीं कब भैया लाखों तक ये चीज चली गई, पता ही नहीं चला, with the God's blessing obviously, उनके बिना तो कुछ होता ही नहीं। तो मैं बोला चलो ठीक है करके देखते, क्योंकि उससे पहले मैं टीचिंग करूंगा ये वाई डायरेक्शन मेरे लाइफ में थी ही नहीं, जो वो कह रहे थे वही मेरे दिमाग में था। तो उस वक्त मेरे लाइफ में वो कॉन्फ्लिक्ट वाली जो सिचुएशन है वो तैयार हुई, उस वक्त तैयार हुई। तो मैं तो बोल दिया पापा जी मम्मी जी मैं तो यूट्यूब में करना चाहता हूँ टीचिंग, मैं प्लेसमेंट के लिए नहीं बैठना चाहता। तो वो शौक हो गए, बोले अरे ऐसा क्या कर रहा है भैया, अभी तो तेरा लास्ट ईयर है। वो फरहान वाली थोड़ी सिचुएशन हो गई थी। <laughs> ऑब्वियसली Engineering में छोड़ने नहीं वाला था लास्ट ईयर में, uh, करने ही वाला था, दैट्स not a option, जो कि सिमिलैरिटी नहीं है फरहान और मेरी केस में, बट या मैं डिफरेंट कुछ चूज कर रहा था एज you know जो उनके दिमाग में था उसके रिस्पेक्टिव में। तो हुआ उन कॉन्फ्लिक्ट बहुत सारा हुआ, लेकिन फिर मुझे एक चीज़ समझ में आई कि यार मुझे अपने आप को प्रूफ करना पड़ेगा। मैं पूरी तरह से लग गया, मैं पूरा टाइम भैया अपने काम को दे दिया कुछ टाइम के लिए। मैंने अपने लिए एक टारगेट टाइम लिया, एक महीना दो महीना, भैया बहुत सारे वीडियोस बनाए, बहुत सारे वीडियोस मैंने अपने चैनल पर डाले भैया फाइव मिनट्स Engineering पे, बहुत सारा भैया कंटेंट वहां पे लोड किया।
ऑब्वियसली एक दो महीने में तो रिजल्ट आता नहीं है, आया भी नहीं। लेकिन भाई जब तीसरा महीना आया तब एग्जाम आई और तीसरे महीने में वीडियोस बहुत ज़्यादा शेयर हुए, बहुत सारे लाइक्स मिले, बहुत सारे कमेंट्स मिले, भैया मेम्स तक बनने लग गए थे। अब यही सारी चीज़ें मैंने अपने माताश्री पिताश्री को दिखाए, वो खुश हो गए। मैं चक्कर में पड़ गया, अरे एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं आपके अपोजिट टीम में था, आप खुश क्यों हो रहे हो मेरी प्रोग्रेस देख के? <laughs> लेकिन तब मैं थोड़ा ना समझ था, तो तब मुझे वो समझ डेवलप हुई कि नहीं यार, वो तो अपने ही टीम में थे, वो सिर्फ आपकी प्रोग्रेस देखना चाहते थे आप ही के ऑप्शन में, और वो आपने अगर दिखा दी तो वो अभी आपके साथ हैं, वो आप ही की टीम में है जी। ये समझिए इस बात को। भैया जब रिस्पेक्ट भी मिलने लग गई, एप्रिसिएशन भी मेरे काम को मिलने लग गया, रिजल्ट्स भी बच्चों के बहुत अच्छे आने लग गए, पैसे भी आने लग गए, तो यार माँ बाप को तसल्ली हो गई, बहुत अच्छा हुआ कि यार तूने तेरे डायरेक्शन में गया। आज भी वो बोलते हैं कि यार बहुत बढ़िया किया तूने, तेरे पैशन को तूने फॉलो किया, बहुत अच्छा किया तूने यार, है ना, और अभी भी बहुत सही कर रहा है। और वो तो बहुत ज़्यादा इंकरेज करते हैं मेरे फैमिली वाले मुझे मेरे काम के प्रति यार। यही आपके साथ भी हो सकता है, बस अपने आप को छोटे से छोटे लेवल पे प्रूफ करके दिखाइए, इनिशियल लेवल पे, छोटे से छोटे लेवल पे प्रूफ करके दिखाइए कि हाँ जी मैं ये काम कर सकता हूं, खुशी से कर सकता हूं, इससे मुझे खुशी मिल सकती है, पैसा मिल सकता है, और क्या चाहिए, है कि नहीं जी। चलो भैया फिर बताइए आपको कैसा लगा ये वीडियो, कमेंट सेक्शन में जरूर अपना फीडबैक दीजिएगा एंड इस वीडियो को जरूर अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thanks a lot दोस्तों फॉर वाचिंग this video.